Hi everyone, so, आज हम बात करेंगे right choices के बारे में, how to make right choices in your life, right? तो right and wrong, दोनों तरह के choices के बारे मात करेंगे, अब ये topic मैंने इसलिए चूज करा है, definitely ये regular topic होता है, fitness उससे related नहीं है, लेकिन कही नहीं ये आपकी life को affect करता है, और मैं मानता हूँ कि मेरा ये चैनल है, उस पर मैं fitness नहीं, complete एक lifestyle के बारे में बात करने वाला हूँ, आगे भी type के videos में डालता हूँ, right, तो अभी तक मैंने अपने life में जो कुछ सीखा है, वो सारे जो भी बाते हैं, वो आपके साथ में share करूँगा, and मैं कैसे choice करता हूँ, मैं किसी, जो भी मेरे life के decisions होते हैं, वो कैसे लेता हूँ, कैसे decide करता हूँ, कौन सा decision मेरे लिए सही है, कौन स तो डेफिनल्या आपको decision लेने से पहले कई बार नहीं पता होता हूँ, जादा तर नहीं पता होता है, कि यह सही सावीत होने नहीं सावीत होने वाला है, लेकिन फिर भी आप approximate पता लगा सकते हैं, कि कौन सा decision आपके लिए सही रहेगा, और कौन सा नहीं रहेगा, तो वो क् किस तरीके से decide करता हूँ या फिर मेरा decide करने का तरीका कह रहता है वो क्या framework है वो मैं आपके साथ में अभी share करूँगा या फोप यह आपको help करेगा आपकी life में आगे तो अगर आप under 25 है जो 25 से हैवा में definitely वो मुझे बहुत कुछ सिखा सकते हैं लेकिन अगर अगर आप under 25 है आपके घर में कोई आपके साथ में बहुत ज़्यादा life experiences share नहीं करता और आप बहुत ज़्यादा आपके घर वाले आपको कुछ और कराना साते हैं यह सारे doubts अगर आपके life में चल रहे हैं तो आप इस वीडियो को देखिए and definitely इस वीडियो के बाद में आपको थोड़ा सा clarity मिलेगी या फिर अगर आप समझ लेते हैं तो काफी clarity मिलेगी आपको पर चॉइस के बारे में completely बात होगी मैं सारे topics कवर करूँगा जो लोग college में हैं उनसे related भी school में हैं उनसे related भी जो लोग job कर रहे हैं या जो अपना business करना चाते हैं कोई singer बना चाता है कोई crickator बना चाता है कोई photographer बना चाता है तो वो सारे topics सारी चीज़ों को मैं gig करके कव सबसे पहले हमें 2 चीजि आंप समझना होता नीट जिसे हम ब्लूँ मार करेंगे कंप्लीट वीडियों आप मिन जुए नीट देक्ट ने कि नहीं करते हैं नीड लोग नहीं पता उनके décidéठ बता नीड और वांट में सिंपल डिफेरेंट करना है जो चीज़ें आपकी लाइफ में जरूरी हैं जिनके विना आप आगे नहीं बढ़ सकते जो भी आप काम करने जा रहे हैं वो हडल करते हैं और आपको आपके पास में वो होने ही चाहिए उन चीज़ों को हम बोलते हैं नीड अधर जो होता है उन्हें बोलते हैं वांट्स फोर एक्जमपल मैं यह वीडियो बना रहा हूं यह काफी पुराना एक हमारे पास में वाइट वोड पड़ा हुआ था और इस वीडियो में मुझे थोड़ा सा विज्वल रिप्रेजेंटेशन देनी थी इस टॉपिक को कवर करने के लिए राइट तो मेरे पास में दो अप्सन थे एक मैं बड़ा सा अच्छा सा नया सा बोर्ड लेकर आऊं और उसमें आपको यह सारी चीजह बताऊं दूसरा मैं इसी पुराने बोर्ड में को यूज करो और आपको एक्स्प्रेंट कर दूँ यह सारी चीजह इस पार्टिकुलर इसमें को ज्यादा मुझे रिप्रेंट नहीं करना है तो इस पार्टिकुलर बोर्ड पर भी वो काम हो सकता है और अगर मैं बड़ा बोर्ड लाता डेफिनली एक थोड़ा सा आराम रहता और अच्छा लगता एक विजूल लुक अच्छा था उसका क्यो लेकिन एक बड़ा बोर्ड होना अच्छा नया बोर्ड होना वो मेरा वांड था मुझे बस सिंपल चीज को एक अच्छे से रिप्रेंट करने के लिए मैं चाहा रहा था उसे लाना तो मैंने डेफिनली नीड को चूज कर रहा है यानिकि इसी बोर्ड से काम चलाना ज्याद सिंगर बनना चाहते हैं, वो आपकी वांट है, आप चाहते हैं सिंगर बनना रिट, नीड किया है आपकी, नीड यह है कि सिंगर बनने के लिए आपको money होनी चाहिए, अगर आपके घरवाले सपोर्ट कर रहे हैं तो definitely not a nisoo, या फिर या फिर वो सपोर्ट करना भी चाहते ह उस case में आपको पैसा की requirement होगी, पैसों के लिए आपको job करना पड़ेगा, कोई काम करना पड़ेगा, तो वो आपकी need होगी, money आपकी need होगी, want होगी आपका जो dream है, आप सपना है, जो आप पैसनेट है, आप क्रिकेटर बनना चाते हैं, आप ब्लॉगर बनना चाते हैं, दो points में break करेंगे, and then उन्हें cover करेंगे, तो इससे आगे जाने से पहले, मैं एक ideal situation आपको represent कर देता हूँ, एक ideal case, तो वो ideal case यह है, कि यह जो distance है, आपके need और wants के बीच की distance, हमारा target रहेगा, इससे close करना, कम से कम करना, क्योंकि आपकी distance जितनी कम होगी, need और want के बीच में आपकी choices, आपके decisions, उतने ही आपके लिए अच्छे सावित होंगे future में, long term में, ideal situation क्या हो सकती है, कि यह बिलकुल एक दूसरे को cover कर रहे हैं, तो यह मैंने double कर दिया, कोई नहीं, यह आपका need और want एक दूसरे को completely cover कर रहे हैं, तो यह आपकी एक ideal situation रहेगी, तो हमारा target रह रहेगा, ideal नाम से ही जैसे कि हमें पता चल रहे है, कि यह ideal है, मतलब next to impossible है, इसे achieve करना, लेकिन हमारा lifelong एक target रहना चाहिए, कि हम इस situation को achieve करें, अपनी life में, आपकी यह need or want जितने close होंगे, या फिर जितने एक दूसरे को circle कर रहे होंगे, तो हमारा target रहेगा, यह distance हो है, ज जितना ज्यादा हो, वो हमारा target रहेगा, कोई भी choice, कोई भी decision जो हम करेंगे अपनी life में, हमारा target यह रेंट वाला है, तो इसे और अच्छे से समझते है, एक example लेते है, आपको singer बनना है, ठीक है, आपको singer बनना है, and again singer बनना है, आपके family वाले आपको support कर रहे हैं, तो well and good ठीक है, रास्ता साफ है, आपके पास में ज्यादा कुछ, आपको चाहिए नहीं, मतलब need बहुत ही कम है, आपको singer बनना यह want है, और need आपके, घर वाले आपकी पूरी कर रहे हैं, तो उस case में, लेकिन अगर वो पूरी नहीं कर रहे हैं, उनसे support आप नहीं चाहते हैं, आप confused हैं भई, यह singer बनने का सपना है, लेकिन घर में कोई connection भी नहीं, कोई और पहले से singer नहीं है, जिससे मैं सीख पाऊं, at least basic, और आप चाहते हैं singer बनना, आपको घर से बहार जाना है, आपको मुंबही जाना है, आपको अच्छे लोगों से, टॉप क्लास लोगों से singing सीख न लेने के लिए, और भी चीज़ें, जो instruments आपको लेने होगे, तो want, आपका singing है, singing, and need किया है आपकी money, money is the basic need, यह अभी जो life है, जो दुनिया है, जो उसमें money आपकी basic need हो चुग है, and then उसके बाद में connections, आपके घर पर बार में अगर कोई है, तो ठीक है, well and good, आप उनसे basic singing स नहीं है, बाहर आपके connections में कोई है, और नहीं है तो आपको connections बनाने पड़ेंगे, अधरवाइस सिर्फ पैसों से भी आप success नहीं हो सकते, तो connections, एक अच्छे गले का होना, सही time पर practice करना, सही mental state में होना, positive रहना, यह सब आपकी needs है, इनके बिना आप success नहीं हो पाएंगे, एक अच्छे singer नहीं बन पाएंगे, हमारा target रहेगा, इस particular want को need के close ले के आना, जो भी हमारी need है, उसके close ले के आना, अब आपके बास में क्या option है, आप तुरंत, अभी आप कहीं किसी remote area में रह रहे हैं, आप तुरंत Mumbai जाहिए, और वहां से किसी top class singer से, जो भी singing के tradition देते सिखाते हैं, उनके से आप जाके सीखिए, या फिर आप connection बेल्ड करिए, और आप उनके थ्रों आप घर से ही सीखना स्टार्ट करिए, और घर पर ही आप other लोगों को tuition दे किसी भी तरीके से आप money earn करते रहे हैं, तो दो रास्ते हैं आपके पास में, एक आप किसी से support लीज सकते हैं, और ले सकते हैं, तो first option में क्या हो रहा है, आपने घरवालों से पैसे लिए और चलेगे, तो आपकी need money की थी, आपका want, singing थी, दोनों ही काफी अच्छे से एक दूसरे से match कर गी, तो उस case में कही ने कहीं आप singer हो जाएंगे, अगर आप मेहनत लगा के काम करते हैं तो right choice आपकी, यहाँ पर आपने कोई choice नहींगी, यहाँ पर आपका decision नहींगी, आपके घरवालों का आपके व्याप पर decision करना पड़ेगा, किसे मुम मही भेजना है या नहीं बोड़ना, क्योंकि need तो ओई फिलफिल करने वाले हैं, choice लेने का, decision करने का हक आपको तब होता है, जब आप खुद की need पर खुद काम करें, जब कोई और काम कर रहा होता है, तो वो आपके व्याप पर decision ले रहा होता है, आप पर risk ले रहा होता है, तो वो सारी चीज़े matter करते हैं आपके, अब आप जब आपके पास में money मिल गई तो उन्होंने decision ले लिया, यहाँ पर आपका कोई रोल नहीं है, आपका रोल तब आएगा, जब आप खुद से money earn करेंगे और उसके बाद में singing करेंगे, तो इसमें भी दो cases बनते हैं, खुद से आप घर वालों से कोई support नहीं चाते हैं, वो support करना भी चाते हैं, तो भी आप उनसे कोई support लेना नहीं चाते हैं, इस case में भी दो case बनते हैं, इस condition में भी, first case बनता है, कि आप मुंबई जाते हैं, यहां से कैसे भी करके आप अपना जो भी fare रहता है, आपका train, bus जो भी आप जाना जाते हैं, उसे आप मुंबई पहुंचने के बाद में, आप decide करते हैं, कि मुझे घर वालों से कोई support नही हैं, तो singing करके तो आप पैसा कमानी सकते हैं, आप singing सीखने गए हैं, आपको job करने पड़ेगी, job पो definitely singing से related नहीं होगे, क्योंकि आप just learn कर रहे हैं, तो किसी और area से होगी, तो उस case में क्या होगा, कि आपका जो need है, जो आपका money का जो need है, money का need आपकी singing से, आपकी singing से आप को दूर ले जा रहे हैं, तो यह distance जो है, वो और जादा हो गया, क्योंकि आप मम्मी तो पहुंच गया, आपको लग रहा है, अपने सपनों के close आगे, लेकिन यहां आप free थे, वहां आप 8 गंटे job कर रहे हैं, 2-4 गंटे आप खाना वगएरा भी बनाते हैं, आप बाहर से जाता है, तो आप 2-4 गंटे job के लिए prepare करते हैं, वो सारी जाप करने के लिए आपको थोड़ा बहुत घर पर भी काम करना पड़ता है, तो वो आप कहीं ने कहीं 10 से 12 है, आपके दिन के घंटे आपके ले रहा है, 8 गंटे आपको सोना भी पड़ेगा, क्योंकि आप लग जाएं, और आपके पास में money connections यहीं ना रहे, आप लोगों को भूल जाएं, आपके पास में पैसा ना रहे, तो वो चीज़ भी आप long term तक continuing नहीं कर सकते हैं, तो इस case में भी आपके distance बट रहे हैं, तो हमारा target क्या है, इन दोनों ही choices से, full time job करना, या फिर full time singing करना, ये दोनों ही choice आपको अपने dream से दूर ले जा रहे हैं, तो यानि कि ये दोनों ही long term में wrong choices साबित होने वाली हैं आपके लिए, right, right choice क्या होगी आपके लिए, पहली choice में आपको पैसा तो आपके पास में आ जाएगा, यानि कि job करने से पैसा तो आ जाएगा, लेकिन singing आप practice सेब ना कर पाओ, कि आप singing में invest कर पाओ, और singing आप directly coaching लेने तो singer बन नहीं जाते हैं, आपको और भी चीज़ों में invest करना पड़ेगा, right, तो आपको अपने album भी हो सकता है, release करने पड़े हैं first time, तो वो सारी चीज़े अगर factor को आप लेके चले हैं, तो एक simple job से जब आप घ क्यासी career को afford करने के लिए, right, तो एक बहुत ही गलत choice सावीत होने वाली है, यह आपके लिए long term है, second choice आपकी पास में जो थी, कि आप completely singing में लग जाएं, वो again, singing में तो आप कर रहे हैं, practice कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन कब तक कर पाएंगे, जिस दिन आपने घर को close लाएगी, वो होगी, आप यहां तो part time job करें, 4-5 गंट की कोई job हो सकता है, वो आपको कम पैसे दे, आपके पास में पैसा कम है, लेकिन साथ ही साथ आप अपनी singing को भी practice करें, right, अब part time job कर रहे हैं, singing को भी practice कर रहे हैं, आप जैसे ही कुछ time singing कर लेते हैं, एक साल, दो साल, उसके बाद मैं, आप कहीं ने कहीं, थोड़ा बहुत कोई, छोटे मोटे सो करके, singing से भी कमा सकते हैं, right, आजकल hotels वगएरा में आपको singing करना, अगर आता है, तो hotels वगएरा में आपको छोटा मोटा part time job मिल जाता है, 2-4 गंटे का, तो उससे क्या होगा, आप singing भी कर पा लेकिन आप इसी इसको समझे, वो छोटा काम भी आपको बड़े result दिला सकता है, क्यों, क्योंकि आपका जो want है, यानि कि singing बनना आपका जो पैसन है, वो आपके need से match कर पा रहे है, need क्या है आपका money, पैसा, आप job इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपको job करना अच्छा आप job इसलिए करें क्योंकि आपको मुम्मे में रुकना है, वहाँ पर singer बनना है, तो आप अपने wants को need से close लाए, तो short term के लिए ये आपको decision बहुत ही खराब लग सकता है, क्यार मैं घर से आराम से रहता था, मजजे से खाता था या खाती थी, अभी मैं मुम्मे आया हूँ singer बनने के लिए आया था, यहाँ पर किसी hotel, restaurant में गाना बजाना कर रहा हूँ, तो वह एक छोटा काम लग सकता है, लेकिन long term में ये क्योंकि आपको अपने goal के close लेके जा रहा है, आपके passion के close लेके जा रहा है, तो आप इसे ज़्यादा time तक continue कर पाएंगे, और साथी साथ म हमारा target जो रहेगा, वो अपने needs को और wants को close करके लाना है, तो ये जब मैं अगर मैं आपको ये draw करके दिखाऊंगे, ये किस type से दिखेगा, तो ये हो गया आपका part time singing करना, किसी hotel के लिए या कहीं पर भी मतलब, मैं एक option दे रहा हूँ, जो भी आपको option मिलता है, वो तो व Justin Bieber की, वो पहले roads पर ही गया करते थे, और उसके बाद में वो viral हुए वहां से, और उसके बाद में वो एक बहुत बड़े singer बने, तो ऐसी बहुत सारी आपको story मिल लेंगे, अब क्योंकि वो person completely singing करने के लिए singing से detached नहीं हुआ, इस वज़ाए से वो जल्दी से अपने goal को achieve कर पाया, तो वही मैं बात कर रहा हूँ, practically भी आपको ये framework बहुत से लोगों पर आप देखेंगे, तो काम किया है, and ये आपका है need and want, तो इस case में क्या होगा, कि आपके need and want से दूर नहीं जा रहे हैं, वो एक दूसरे को intersect कर रहे हैं, आपको चाहिए थी पैसा, अब पैसा आ है, जो 12 hour का 10 hours का, या 8 hours का job आपको जो पैसा दे सकता था, वो तो नहीं मिलना है, तो definitely ये area जो आपका रह गया है, खाली, वो सारा कुछ नहीं मिलना है, और completely आप 100% singing पर भी focus नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आपको hotel में जाना है, ready होते हो, आप daily prepare करते हो, और वहां पर जो का रहे हैं, जो भी तरीके से जो चीज़ां हो रही हैं, उसके लिए प्रिपर करना होता है, तो completely आप singing, जो आपकी man core singing है, उस पर focus नहीं कर पा रहे हो, लेकिन कहीं न कहीं दौनों नीज को ये fulfill कर रहे है, और जैसे जैसे आप काम करोगे, यहाँ पर मैंने एक और चीज़ बताई थी connections, connections भी आप कोई भी career, कोई भी चीज़ करना चाते हो, connection is equally important, right, तो जब आप किसी hotel में जा रहे हो, तो वहाँ पर बहुत सरे लोग आते हैं, right, वहाँ आप से पूछते हैं, वहाँ आप singing कर रहे हो, कब से कर रहे हो, क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, तो वहाँ से connections भी बिल्ड होंगे, तो इस case में आपके needs and आपके wants दोनों एक दूसरे को intersect कर रहे हैं, और जैसे जैसे आपका experience वढ़ता जाएगा, आप singing अच्छी करते जाएंगे, वैसे वैसे और अच्छे hotels आपको मिलते जाएंगे, गाने के लिए, जो भी area है, और अच्छे हो सकता है चोटे-बोटे souls मिलना शुरू हो जाएंगे आपको, किसी के साथ में, band में आपको रख लिया जाएंगे, फिर आपको solo soul आप कर सकते हैं, धीरे-धीरे करके आप अपने goal तक reach कर सकते हैं, तो धीरे-धीरे हमारा जो target रहेगा, इस intersection point को और जादा उपर की तरफ इस तरीके से ले जाना, और इन एक दूसरे को इस ideal situation की तरफ ले जाना, और जैसे ही आपका wants, यानि के singer बनने की चाहत आपके, and आपकी need, money and connections, वो एक दूसरे को completely intersection कर जाएंगे, उसी दिन आप एक singer बन जाएंगे, और तब आप कहेंगे, कि हाँ भाई, अब मैं अपने सपनों की जि choices कर सकते हैं, और ये वीडियो मैंने ये topic आज इस इसे cover करना जरूरी समझा, क्योंकि मैं ही choices related काफी सारे मैंने blenders की अपने life में, and अभी जो मेरे छोटे भाई हैं, brothers हैं, छोटे cousin brothers, ancestors, मैं देख रहा हूँ, उनके life में भी बहुत सारी confusions रहते हैं, choices को लेके, क्या सही है, उनके लिए क्या गड़ता है, और definitely जब आपके पास में life experience जादा नहीं होता, तो ये confusions स्वभाविक हैं, ये हम सब के अंदर आते हैं, तो ये confusions आपको ना हो, और ये decisions आपको कैसे लेने हैं, क्या choice आपके लिए सही रहेगी, short term में, कौन से choice आपके लिए long term में सही होंगे, तो हो सकता है short term में आपको लगे क्या रहे हैं, लेकिन long term में वो आपके लिए अच्छे ही साबित होंगे, right, so that's all for today, have a great time.